श्री राधे, harhar Mahadev. महेश नवमी का पर्व इस बार किस दिन मनाया जाएगा? महेश नवमी की किस खास विधि से पूजा करनी चाहिए और महेश नवमी का त्यौहार किसको समर्पित होता है? चलिए इन सभी जानकारियों से आज आपको परिपूर्ण करते हैं। महेश नवमी का महापर्व भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती को समर्पित होता है। हिंदू पंचांग के अनुसार ज्येष्ठ माह में शुक्ल पक्ष की नवमी को महेश नवमी मनाई जाती है। इस वर्ष 2023 में 29 मई को महेश नवमी मनाई जाएगी। इस दिन Mahadev के संग जगत जननी आदिशक्ति माता पार्वती की पूजा की जाती है। Mahadev को कई नामों से जाना जाता है, उन्हीं में से एक नाम महेश भी है। धार्मिक मान्यता है कि महेश नवमी की तिथि को भगवान Shiv की पूजा करने से जातक की सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं, साथ ही जीवन में मंगल का आगमन होता है। इस खास विधि से भगवान Shiv की पूजा करने से वे बहुत शीघ्र प्रसन्न होते हैं। जानते हैं महेश नवमी का शुभ मुहूर्त और पूजा विधि। पंचांग के अनुसार नवमी तिथि 28 मई को प्रातः नौ बजकर छप्पन मिनट से आरंभ होकर 29 मई प्रातः ग्यारह बजकर उनचास मिनट पर समाप्त होगी। 29 मई को प्रातःकाल और संध्याकाल में देवों के देव Mahadev की पूजा उपासना के लिए अत्यंत उत्तम समय है। जैसा कि हम जानते हैं कि Mahadev की पूजा हम सदैव प्रदोष काल में ही करते हैं। महेश नवमी के दिन हमें ब्रह्म मुहूर्त में उठकर भगवान Shiv का स्मरण करें। नित्य कर्मों से निवृत्त होकर गंगा जल युक्त जल से स्नान करें, आचमन करके स्वयं को शुद्ध करें। तत्पश्चात स्वच्छ वस्त्र धारण कर भगवान सूर्यदेव को अर्घ्य दें। इसके बाद Shiv जी माता पार्वती की पूजा फूल, फल, धूप, दीप, अक्षत, भांग, धतूरा, दूध, दही और पंचामृत से करें। इस दौरान Shiv चालीसा का और मंत्रों का जप अवश्य करें। मंत्र जो भी आपको प्रिय हो। भोलेनाथ का सबसे प्रिय मंत्र ओम नमः शिवाय, सबसे सरल मंत्र ओम और श्री शिवाय नमस्तुभ्यम आप किसी का भी जप कर सकते हैं। अंत में आरती अर्चना कर सुख समृद्धि की झोली फैलाकर भोलेनाथ माता पार्वती से कामना करें। दिन भर उपवास रखें, शाम को फलाहार करें, अगले दिन पूजा करके व्रत खोलें। महेश नवमी का महत्व, माहेश्वरी समाज की वंशोत्पत्ति महेश नवमी का विशेष महत्व रखती है।
महेश नवमी का विशेष महत्व तो माहेश्वरी समाज की वंशोत्पत्ति से है। इस दिन मंदिर में, शिवालय में विशेष अर्चना की जाती है। भक्त शिवजी की पूजा के लिए मंदिर जाते हैं। इस अवसर पर माहेश्वरी समाज द्वारा सांस्कृतिक एवं धार्मिक कार्यों का आयोजन भी किया जाता है। महेश स्वरूप में आराध्य भगवान Shiv पृथ्वी से भी ऊपर कोमल Kamal pushp पर बेलपत्री, त्रिपुंड, trishul, डमरू के साथ लिंग रूप में शोभायमान होते हैं। शिवलिंग पर भस्म से लगा त्रिपुंड त्याग वैराग्य का सूचक माना जाता है। इस दिन भगवान महेश का लिंग रूप में विशेष पूजन, व्यापार में उन्नति तथा trishul का विशिष्ट पूजन किया जाता है। इस दिन भगवान Shiv पर पृथ्वी के रूप में रोट चढ़ाया जाता है। Shiv पूजन में डमरू बजाए जाते हैं, जो जनमानस जागृति का प्रतीक है। कमल पुष्पों से पूजा की जाती है। धार्मिक ग्रंथों के अनुसार माहेश्वरी समाज के पूर्वज क्षत्रिय वंश के थे। शिकार के दौरान ऋषियों के शाप से ग्रसित हुए। इस दिन भगवान Shiv ने उन्हें शाप से मुक्त कर दिया और पूर्वजों की रक्षा की। उन्होंने हिंसा छोड़कर अहिंसा का मार्ग बताया तथा अपनी इस कृपा से इस समाज को भी भोलेनाथ ने अपना नाम दिया। तभी से यह समुदाय माहेश्वरी के नाम से प्रसिद्ध हुआ। भगवान Shiv की आज्ञा से ही माहेश्वरी समाज के पूर्वजों ने क्षत्रिय कर्म छोड़कर वैश्य व्यापारिक कार्य को अपनाया और तभी से माहेश्वरी समाज व्यापारिक समुदाय के रूप में जाना जाता है। महेश नवमी आप सभी के लिए मंगलमय हो, इसी कामना के साथ आप सभी से विदा चाहते हैं। श्री राधे, harhar Mahadev.